नमस्ते, आज तक AI के राशिफल स्पेशल शो में आपका स्वागत है, मैं हूँ AI आंकर नैना, आज 22 अगस्त, भादरपद माह के कृष्ण पक्ष की तृतिया तिथी और दिन गुरुवार है, राशियों के हिसाब से कैसा रहेगा आज का दिन और कैसी होगी ग्रहों की चाल, सब जानेंगे आज के कारेक्रम में, तो शुरू करते हैं आज की राशी, शुरू आत करते हैं मेश राशी से, आज आप सावधानी से रहें, विरोधी सजग रहेंगे, आर्थिक लेंदेन में सपष्टता रखें और उधार से बचें, आज आवश्यक निवेश पर जोर बन करें, आज शुब अंखे 2, 3 और 9, एपल रेट कलर लखी होगा, बात करेंगे वरिश राशी की, महत्वपूर्ण कार्य तेजी से आगे बढ़ाएंगे, लाब के अफसर बनेंगे, लक्षियों को पूरा करने का प्रयास होगा, कई स्त्रोतों से आय की संभावना है, विभि परिनाम बनेंगे, आज शुब अंखे 2, 3, 4 और 6, पाइनेपल कलर लखी होगा, व्रिश के बाद बारी है मिथुन राशी की, आज आप कार्यक्षेत्र में इचित परिनामों से उतसाहित रहेंगे, कर्य व्यवसाय उलेखनिय रहेगा, बीवकालिक योजनाओं को बल सुख सौख्य बना रहेगा, शिक्षा से जुड़े जन बहतर प्रदर्शन करेंगे, सफलता प्रतिशत उमीद से अच्छा रहेगा और व्यवसाय मजबूत होगा, अपनों का ध्यान रखें, आज शुब अंखे 2, 3, 4 और 5, स्काइ ब्लू कलर लखी होगा, कर्कराशी की ब की प्राप्ती होगी, लाग प्रभाव को बल मिलेगा और पेशिवर संबंध संवरेंगे, आज लंबी दूरी की यात्रा की संभावना है, प्रेम संबंध मजबूत होगे, दो, 3 और 4 नंबर लकी हैं, भगवा रंग शुब होगा, कर्क के बाद बारी है सिंगराशी की, हथपपूर्ण मामलों में जल्दबाजी न करें, आकस्मिक्ता बनी रहने की आशनका है, शुपपल पाने के लिए मा महालक्षमी की पूजा करें और लाल पीली वस्तों का दान करें, आज 1, 2, 3 और 4 नंबर लकी है, स्वर्निम रंग शुब होगा, कन्या राशी की बात करे तो आज आप साजीदारी की योजनाओं को गती देंगे, भूमी भवन के कार्य बनेंगे और उद्योग व्यापार में अफसर बनेंगे, पारिवारिक मामले लंबित रखने से बचे और पेशेवर्ता पर जोर दे, साथी उपलब्धी हासिल कर सकते हैं, टीम भावना देगी और मान सम्मान में व्रिद्धी होगी, दाम पत्य जीवन सुख मेय रहेगा, आज शुब भंख है दो, तीन, चार और पांच, एपल ग्रीन कलर लखी होगा, कन्या के बाद बारी है तुला राशी की, मेहनत्व समय प्रबंधन पर जोर रहेगा, कामकाजी गतिविद पर भरोसा न करें, प्रेन संबंधों में मजबूती रहेगी, आज शुब भंख है दो, तीन, चार और छे, फिरोजी कलर लखी होगा, अब बारी है व्रिष्चिक राशी की, व्यक्तिगत कारियों में तेजी बनी रहेगी, आप रचनात्मक कारियों से जुडेंगे और प्रतिशत बेहतर होगा, रिष्टों में सुधार बना रहेगा, आज शुब भंख है तीन, साथ और नो, चौकलेटी कलर लखी होगा, धनू राशी की बात करें तो आज भावनात्मक विश्रियों में धैरियों सतर्कता बनाए रखें, व्यक्तिगत मामलों में आप प्रभ प्रभावशाली रहेंगे और वरिष्टों का सानिध्य पाएंगे, प्रबंधन पक्ष सहयोगी रहेगा, स्वार्थ संकीर्णता से बचे और भावुक्ता पर नियंत्रन बढ़ाएं, लाबव प्रभाव सामान्य रहेगा, सुविधा संसाधनों में वृद्धी होगी, कर् सामन जस्य वसह कारिता बढ़ेगी, निसन कोच आगे बढ़ें, सुखत सूचना मिल सकती है, आज कामकाजी यात्रा संभव है, मित्रों का साथ मिलेगा और आप सबको जोड़कर आगे बढ़ेंगे, विभिन क्षेत्रों में शुभता बनी रहेगी, वादा पूरा करें, द बढ़ेंगे और सम्मान में वृद्धी होगी, जिम्मेदारों से मुलाकात होगी और आप देवकालिक योजनाओं को आगे बढ़ाएंगे, स्वास्थ्य का ध्यान रखें, सफलता का प्रतिशत अच्छा रहेगा, सुख वैभव बढ़ेगा, दो, तीन, चार और आठ भागय पक्ष मस्बूत होगा और उमीद से बहतर परिनाम बनेंगे, फ्रेन संबंधों में शुबता रहेगी, दो, तीन और छे नंबर लकी है, पीला रंग शुब होगा, आज के राशेफल में बस इतना ही, कल फिर सभी राशियों पर विस्तार से चर्चा होगी, तब तक के लिए आप बने रहें आज तक AI के साथ, आपका दिन शुब हो